दोस्तों अब है जो VLC आप यूज नहीं कर पाइएगा। VLC है जो इंडिया में बैन हो गया है। और ये बैन क्यों हुआ है? हालांकि जिसके पास है उसके पास चल रहा है, क्योंकि ये ऑफलाइन प्लेटफॉर्म है। VLC के बारे में नहीं जानते हैं तो हम VLC के बारे में बता देते हैं। एक है जो मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग एप्लीकेशन है, जो भी फॉर्मेट है ऑडियो वीडियो का होता है वो सारे सपोर्ट कर लेता है। तो VLC और मैक्स प्लेयर दोनों का जो लगभग है वो कॉम्बिनेशन सेम ही है, बट मैक्स प्लेयर है जो अब है जो OTT platform भी प्रोवाइड करने लगा है, लेकिन VLC वीडियो को प्ले करने के लिए यूज किया जाता है, एक एप्लीकेशन है जो कि Android, iOS and PC computer के लिए भी अवेलेबल है। तो इसका है जो, जो भी इसका कंपनी है वीडियो लैब करके, वो है उसका वेबसाइट है ORG, वो वेबसाइट है जो बैन हो गया इंडिया में, उसको हम ओपन करने की कोशिश कर रहे हैं तो वो नहीं खुल रहा है, वो बोल रहा है कि किसी वजह से वो बैन कर दिया गया। तो क्यों बैन किया गया है आपको पता ही होगा कि हाल फिलहाल से बहुत सारे एप्लीकेशन है जो इंडिया में बैन हो रहे हैं। तो इसके पीछे किसका कारण है? तो सिंपल सा कारण चाइना है, कोरोना फादर जो इसी कारण है जो वो है जो सारे एप्लीकेशन बैन हो रहे हैं। तो क्या आपको मन में ये सवाल भी आ रहा होगा कि VLC का क्या चाइना के था? तो दोस्तों नहीं, ये चाइना का कंपनी नहीं था, ये US, USA based company था। लेकिन कुछ जो एप्लीकेशन हैं जैसे एंड्रॉयड का एप्लीकेशन जो है वो चाइना का है, जो जैसे लैब होता है एक लैन होता है, तो वो दोनों और ऑर्गेनाइज करता था। जैसे कि पबजी में टेंसेंट आ गया था और फिर ओरिजिनल कंपनी क्राफ्टन का था, तो उसके बाद भी बैन हो गया। किस लिए बैन हुआ वो हम आपको पबजी वाले वीडियो में बता चुके हैं। अगर देखना चाहते हैं तो आई बटन में दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, उस भी देख सकते हैं, उससे सारी बातें आपको समझ में आएगी। वीडियो लैब है वो इसका ओरिजिनल कंपनी है और ये पीसी प्रोवाइड करता है। अगर मोबाइल में डाउनलोड करना है तो ये जो चाइना से कंबाइन है और उसका नाम है वीडियो लैन, LAN, और लैब होता है LAB। तो लैब है जो ओरिजिनल है, तो लैन को बैन कर दिया गया है और लैब भी है जो हटा दिया गया है। बट ये प्ले स्टोर पे अभी अवेलेबल है और लैन का जो शायद है जो पीसी वाला जो है वो वेबसाइट पे वो बैन किया गया है। शायद आने वाले समय में प्ले स्टोर से भी हटा दिया जाए या iOS store से हटा दिया जाए। जैसा कि आप BGMI में देखें बिना कि कोई सूचना के वो है जो play store Android iOS store से हट गया। और हालांकि उसका सर्वर अभी चल रहा है पबजी के, तो पबजी वाला जो है BGMI जो अभी उसका सर्वर चल रहा है और जो भी जिसके पास है वो खेल रहे हैं। बट ये है जो ये ऑफलाइन प्लेटफॉर्म था, हालांकि ऑनलाइन स्ट्रीम के लिए कभी-कभी उपयोग में लाया जा सकता था VLC को। और हमें नहीं लगता है कि आप सारे फ़ोन में है जो वीडियो ऑडियो के लिए बहुत सारे एप्लीकेशन बाय डिफ़ॉल्ट रहते हैं, तो हमें नहीं लगता कि फ़ोन में कोई VLC use करते होंगे। बट फीचर बहुत अच्छा था। ये कब का जो दौर है जिस समय बहुत सारे फॉर्मेट है जो विंडोज़ XP और विंडोज़ 7 में ये सपोर्ट ही नहीं करता था, तो जब उस टाइम है जो VLC आया था जो कि सारे फॉर्मेट को सपोर्ट करता था, उस टाइम बहुत ज़्यादा इसका यूज था और अच्छा काम भी करता था। उसमें ऑडियो को भी चेंज का ऑप्शन आता था, तो ये बहुत अच्छा था। लेकिन अब है जो आने वाले समय में विंडोज़ ही खुद है अपना एक वीडियो प्लेयर इसमें इनबिल्ड कर दिया है, तो ये काफ़ी अगर ना भी रहेगा तो वीडियो प्लेयर इसमें विंडोज़ टेन या इलेवन में या एट में भी चल जाएगा, बट विंडोज़ सेवन में ऐसा नहीं था। किसी भी काम करने के लिए स्पेसिफिक सॉफ्टवेयर डालना पड़ता था, जो कि VLC और बहुत सारे हैं सॉफ्टवेयर हैं, एम क्यू। हालांकि इसमें जो रीज़न बताया जा रहा है ये है ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। इसका मतलब ये होता है कि जो जो उसका सोर्स कोड है उसके मदद से और कई सारे ऐसा एप्लीकेशन बनाया जा सकता है। तो इसके कारण है जो उस सोर्स कोड के कारण है जो बहुत सारे एप्लीकेशन उस नाम को चेंज करके बना बने हुए हैं और चला भी लोग रहे हैं। तो ये है जो थोड़ा सा इस, इसी वजह से हमें लगता है कि दिक्कत हुआ होगा, हमें मेरा ओपिनियन है, अभी तक ऑफिशियल कोई जानकारी नहीं आया। तो VLC इससे काफ़ी जो लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगा, लेकिन विंडोज़ में जो आदत लग चुकी थी VLC चलाने का, तो चला सकते हैं, बट उसको अपडेट वगैरह ये सब शायद नहीं आएगा, लेकिन चला सकते हैं क्योंकि वो ऑफलाइन वर्जन में चलता है, तो कोई दिक्कत नहीं है और कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो बैन हो गया है तो उसको हटाने में ही फ़ायदा है, क्योंकि कुछ भी हो सकता है, उसका सोर्स कोड या कनेक्टिविटी कहीं से होगा या अपडेट का जो भी है चाइना सा है लिंक है, आपको पता ही होगा चाइना जो बहुत ज़्यादा चाइना एक हैकर ग्रुप चलाता है, इस वजह से सारा डिटेल्स है जो वो है जो वहाँ से उठा लेता है किसी भी एप्लीकेशन के कारण। तो अगर चाइना चाइनीज़ कंपनी का कोई एप्लीकेशन है तो अपने फ़ोन में से उसको जल्दी हटा दीजिए। और सरकार इस पर बहुत ज़्यादा ध्यान रख रही रख रही है, बहुत सारे एप्लीकेशन को बैन कर चुकी है। और ये इनका थोड़ा सा गलत तरीका है, अगर कोई फ़ोन दे रहे हैं तो वीवो ब्राउज़र दे रहे हैं, ओप्पो ब्राउज़र दे रहे हैं, तो इसका क्या ज़रूरत है। आप अगर ये इस्तेमाल करते हैं तो इस सारे ब्राउज़र को इस्तेमाल बंद कर दीजिए, क्योंकि क्रोम यूज कीजिए, क्रोम यूज करना चाहिए क्योंकि वो सेफ़ है और गूगल का प्रोडक्ट है, अगर मतलब ज़्यादा अच्छा रहेगा। वीवो ब्राउज़र या दूसरा ब्राउज़र यूज ही नहीं कीजिए। अगर एंड्रॉयड चलाते हैं तो क्रोम ब्राउज़र यूज कीजिए, विंडोज़ सॉफ्टवेयर चलाते हैं तो इसमें एज का जो ब्राउज़र है काफ़ी अच्छा हो गया है अब, तो इसको भी यूज कर सकते हैं और विंडोज़ में भी अच्छा काम करता है। और आईओएस के लिए तो सफारी है ही, तो वो तो पहले से ही है जो थोड़ा सिक्योर्ड है। तो ये जानकारी हम आपको बना बताना चाह रहे थे, तो ओवरऑल आपको सारी बातें समझ में आ गई होगी। और इस पर टेक्स रिलेटेड वीडियोस और यूनिवर्सिटी रिव्यू का वीडियोस हमेशा आते रहते हैं, पर डे वीडियो अपलोड होता है। और अगर वीडियो एक आध दिन लेट हो गया तो कहीं कहीं हम काम में किसी काम में बचे हुए थे, इस वजह से वीडियो है जो नहीं आया, डिले हो गया। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।